चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग Question नंबर सिक्स को सॉल्व करते हैं। देखिए Question नंबर सिक्स में क्या कहा जा रहा है। स्टूडेंट आप लोग Question को पढ़िए। इसमें कह रहा है पंद्रह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर सिक्सटी डिग्री का कोण अंतरित करती है। संगत लघु और दीर्घ वृत्तखंडों के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हमें पाई का वैल्यू दिया गया है, अंडर रूट थ्री का वैल्यू दिया गया है। चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग इस Question को सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम लोग एक वृत्त ड्रॉ कर लेते हैं और ये जो वृत्त है, इस वृत्त की त्रिज्या क्या है, पंद्रह सेंटीमीटर वृत्त की त्रिज्या है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने एक वृत्त ड्रॉ कर लिया है और ये जो वृत्त है इसकी त्रिज्या कितने सेंटीमीटर है, पंद्रह सेंटीमीटर है। एक वृत्त की कोई जीवा, ये जो वृत्त है इसकी कोई जीवा है जो केंद्र पर सिक्सटी डिग्री का कोण अंतरित कर रही है। तो स्टूडेंट यहाँ पर हमने एक जीवा खींच ली और ये समझिए क्या है, ये वृत्त का केंद्र हो गया। ये जो जीवा आप देख रहे हो, ये जीवा वृत्त पर सिक्सटी डिग्री का कोण अंतरित कर रही है। चलिए हम लोग इसका नाम लिख देते हैं। तो ये जो वृत्त है इसका केंद्र ओ है और इसके अगर हम लोग जीवा की बात करें तो इसकी जीवा ए बी है। ए ओ ए क्या है, वृत्त की त्रिज्या है। ओ बी भी वृत्त की त्रिज्या है। यहाँ पे त्रिज्या कितनी दी गई है, फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हमने राइट कर दिया फिफ्टीन सेंटीमीटर, यहाँ पर भी हमने राइट कर दिया। स्टूडेंट देखिए हमें क्या निकालना है, संगत लघु और दीर्घ वृत्त खंडों के क्षेत्रफल। तो हम लोग देख लेते हैं हमें क्या निकालना है। यहाँ पे देखिए ये जो, यहाँ पर देखिए ये जो संगत लघु वृत्तखंड है, यहाँ पे ध्यान से देखिए, हमें इसको निकालना है, इसको निकालना है और क्या निकालना है, दीर्घ वृत्तखंडों के क्षेत्रफल। दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल हमें निकालना है, यानी कि हमें ए वाला भाग निकालना है। देखिए ए वाला जो भाग आप देख रहे हो हमें इसको निकालना है। देखिए हमें इतना पूरा निकालना है। ये जो आपको ब्लू वाला दिख रहा है ये हमारा, ये हमारा दीर्घ वृत्तखंड है और ये जो आपको रेड वाला दिख रहा है ये हमारा लघु वृत्तखंड है। हमें इस दीर्घ वृत्तखंड और इस लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालना है। तो चलिए स्टूडेंट हम लोग क्षेत्रफल निकालते हैं। हम लोग क्षेत्रफल निकालते हैं।
तो चलिए स्टूडेंट देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। यहाँ पर हमें जो दिया है उसको आप लोग राइट कर लीजिए। ये जो हमारा ओ ए है बराबर है ओ बी के, तो यहाँ पर राइट कर लीजिए ओ ए इज इक्वल टू हमारा ओ बी है, इज इक्वल टू किसके है, 15 सेंटीमीटर के। आगे देखिए, ये जो हमारा लघु वृत्तखंड है इसको हम एक बिंदु यहाँ पे ले लेते हैं पी। अगर हम लोग बात करें ए पी बी की तो हमें ए पी बी निकालना है, तो लिखिए संगत लघु, संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, का क्षेत्रफल हम लोग यहाँ से लिखते हैं। तो स्टूडेंट देखिए, हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है। इसका क्षेत्रफल हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, आप लोग इसको सोचिए। देखिए इसका क्षेत्रफल हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, इसके लिए, इसके लिए सबसे पहले हमें ओ ए पी बी का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। किसका क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा, ओ ए पी बी। तो लिखिए ओ ए पी बी का क्षेत्रफल, पी बी का क्षेत्रफल। और स्टूडेंट आप लोग ध्यान से सोचिए, अगर हम लोग ओ ए पी बी के क्षेत्रफल में से ओ ए बी के क्षेत्रफल को घटा देंगे तो हमें इस वाले पार्ट का क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो माइनस कर दीजिए त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल। तो स्टूडेंट चलिए अब हम लोग ओ ए पी बी का क्षेत्रफल निकालते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखिए, ए जो हमारा ओ ए पी बी है, ए है क्या, एक त्रिज्यखंड है, और त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालने का हमारा फॉर्मूला क्या होता है, pi r square theta upon में 360 डिग्री माइनस क्या हो जाएगा, त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल। तो ओ ए बी का क्षेत्रफल हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, आप लोग समझिए। अगर हमारे पास कोई त्रिभुज है, इस तरीके से कोई त्रिभुज है और इसके बीच का एंगल थीटा है, तो ए वाली साइड समझिए ए है और ए वाली साइड बी है, तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो जाता है, one upon two A B sine theta. ये हमारा फॉर्मूला है, इसी फॉर्मूले को आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर दीजिए।
तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बटे दो इंटू में पंद्रह यानी कि ए इंटू में पंद्रह यानी कि बी साइन थीटा का थीटा का वैल्यू यहाँ पे क्या है देखिए सिक्सटी डिग्री, तो यहाँ पर राइट कर दीजिए, थीटा का वैल्यू आप सिक्सटी डिग्री रख दीजिए। चलिए अब हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए हमसे क्या कहा गया है यहाँ पर, पाई का जो वैल्यू है थ्री पॉइंट वन फोर है, तो यहाँ पर आप लोग पाई का वैल्यू रख दीजिए थ्री पॉइंट वन फोर इंटू में आर स्क्वायर, और आर का वैल्यू क्या है देखिए पंद्रह है, तो पंद्रह का स्क्वायर यानी कि पंद्रह इंटू में पंद्रह इंटू में थीटा, और थीटा की वैल्यू क्या है सिक्सटी डिग्री, तो यहाँ पर हमने राइट किया, अपॉन में देखिए क्या हो जाएगा three sixty degree minus one upon two into में फिफ्टीन इंटू में फिफ्टीन इंटू में क्या हो जाएगा, अगर हम लोग साइन सिक्सटी डिग्री की बात करें तो साइन सिक्सटी डिग्री का मान होता है अंडर रूट थ्री अपॉन में टू। स्टूडेंट अब आप लोग इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, इसको हमने इससे कैंसिल कर दिया तो यहाँ पे क्या आ गया सिक्स, काट दीजिए इसको भी। तो हमने क्या किया, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः और तीन पचे क्या हो जाएगा पंद्रह, तो यहाँ पर राइट कर लीजिए three point one four into में पंद्रह इंटू में फाइव अपॉन में क्या बचा टू, माइनस लिखिए। यहाँ पर देखिए क्या है, पंद्रह गुणे पंद्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस यहाँ पे क्या हो जाएगा under root three, under root three का वैल्यू हम रख दे रहे हैं, कितना रखना हमें वन पॉइंट सेवन थ्री, तो यहाँ पर रख दीजिए one point seven three upon में क्या हो जाएगा देखिए टू यहाँ पे टू यहाँ पे टू टू जा क्या हो जाएगा फोर। तो स्टूडेंट हमारे पास कुछ इस तरीके से आ गया, यहाँ पे थ्री पॉइंट वन फोर। अब देखिए हमें इसको सॉल्व करना है, तो इसके ऊपर नीचे हम लोग दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं ताकि हर बराबर हो जाए, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या हो जाएगा दो चौके आठ, दो एक के दो, दो चौके आठ, दो एक के दो, दो तिया छः, इंटू में क्या हो जाएगा पंद्रह गुणे पाँच, पंद्रह गुणे पाँच कितना हो जाएगा सेवेंटी फाइव।
अब यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, फोर माइनस दो सौ पच्चीस को मल्टीप्लाई करिए वन पॉइंट सेवन थ्री से। तो चलिए हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं। दो सौ पच्चीस को मल्टीप्लाई करना है वन पॉइंट सेवन थ्री से, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए। तीन पचे पंद्रह, पंद्रह के पाँच हासिल एक, तीन दूनी छः हासिल एक सात, तीन दूनी छः, मल्टीप्लाई करिए। सात पचे पैंतीस, पैंतीस के पाँच हासिल तीन, सात दूनी चौदह, चौदह तीन सत्रह, सत्रह के सात हासिल एक, सात दूनी चौदह हासिल एक पंद्रह। यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई करिए, हमने वन को फाइव से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास फाइव आ गया, हमने वन को टू से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास टू आ गया, और फिर हमने वन को टू से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास क्या आ गया, टू। ऐड कर लीजिए, यहाँ पर फाइव, सात पाँच बारह के दो हासिल एक, सात सात चौदह पाँच उन्नीस के नौ हासिल एक, हासिल हमने एक जोड़ा छः, छः दो आठ, और यहाँ पे क्या हो जाएगा दो एक तीन। दो अंक बाद दशमलव लगाइए तो यहाँ पर हमारे पास क्या हो गया तीन सौ नवासी दशमलव दो पाँच। तो यहाँ पर राइट कर दीजिए three eighty nine point two five upon में फोर, और यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, इस सिक्स पॉइंट टू एट को सिक्स पॉइंट टू एट को मल्टीप्लाई करिए सेवेंटी फाइव से, तो देखिए क्या हो जाएगा, पाँच आठ चालीस के शून्य हासिल चार, पाँच दूनी दस, चार चौदह के चार हासिल एक, पाँच छः तीस हासिल एक इकतीस, सात आठ छप्पन के छः हासिल पाँच, सात दूनी चौदह पाँच उन्नीस के नौ हासिल एक, सात चंग बयालीस हासिल एक तिरालीस। यहाँ पे जीरो चार छः दस के शून्य हासिल एक, एक एक दो नौ ग्यारह के एक हासिल एक, चार तीन सात, यहाँ पे चार, तो दो अंक बाद दशमलव लगा दीजिए। फोर सेवेंटी वन क्या आ गया, four seventy one minus three eighty nine point two five upon में फोर, हमारे पास यही आ गया स्टूडेंट। चलिए हम लोग इसको सॉल्व कर लेते हैं। घटा दीजिए, घटाइए चार सौ इकहत्तर में से ये से राइट कर लीजिए, four seventy one point zero zero लगा दीजिए, यहाँ पे लिखिए पॉइंट टू फाइव और थ्री एट्टी नाइन को घटा देना है। देखिए क्या हो जाएगा, दस में से पाँच गया, यहाँ पे पाँच आ जाएगा, नौ में से दो गया, यहाँ पे कितना हो जाएगा सात। अब यहाँ पे बचा जीरो, कैरी लेकर के आएंगे दस, दस में से नौ गया एक, यहाँ पे बचा कितना सिक्स, यानी कि सोलह, सोलह में से आठ गया आठ, तो eighty one point seven five यहाँ पे राइट कर दीजिए, eighty one point seven five और यहाँ पर फोर है, तो इसको हम लोग फोर से डिवाइड कर देंगे, फोर से डिवाइड कर दीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, चार दूनी आठ, पूरा कैंसिल, यहाँ पे वन, भाग नहीं जाएगा तो यहाँ पर जीरो लिख लेंगे, ये हमारा हो जाएगा दस, ठीक है, कितना हो जाएगा दस। अब क्या हो जाएगा, चार दूनी आठ, दो दस सत्ताईस, चार छंग चौबीस, तीन सत्ताईस पैंतीस और चार आठ बत्तीस। तो स्टूडेंट इस तरीके से देखिए हमारे पास क्या आ गया, बीस दशमलव दो छः आठ। यहाँ पर स्टूडेंट फिर से भाग दीजिए आप लोग, देखिए क्या हो जाएगा, हमने इसमें भाग दिया, क्या हो गया, चार दूनी आठ, जीरो लगाइए, दशमलव राइट राइट करिए, ये हो गया सत्रह, चार चौके सोलह, एक सत्रह, एक यहाँ पर आएगा हो जाएगा पंद्रह, चार तिया बारह, तीन पंद्रह, चार सते अट्ठाईस, दो तीस, और क्या हो जाएगा चार पंचे बीस, बीस दशमलव चार तीन सात पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। तो स्टूडेंट जो हमारा संगत लघु वृत्तखंड है, संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल हमारे पास आ चुका है बीस दशमलव चार तीन सात पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। तो स्टूडेंट राइट कर दीजिए, इसमें ज़्यादा कैलकुलेटिव है, लिख दीजिए अतः अतः लघु वृत्तखंड लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल इज इक्वल टू बीस दशमलव चार तीन सात पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। तो स्टूडेंट देखिए हमारा ये क्षेत्रफल आ गया, आप लोग फिगर में देख लीजिए। देखिए हमारा ये जो क्षेत्रफल है वो हमारे पास आ चुका है। चलिए अब हम लोग इस ब्लू वाले पार्ट को निकालते हैं। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, आप लोग ध्यान से देखिए। अब हमें ए वाला भाग मिल चुका है, तो अगर हम लोग इस पूरे सर्कल का क्षेत्रफल निकाल लें और पूरे वाले क्षेत्रफल में से इतने क्षेत्रफल को घटा देंगे तो हमें इतना वाला भाग मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग यही करते हैं। लिखिए दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा। अब दीर्घ वृत्तखंड जो है इसका क्षेत्रफल हम लोग कैसे निकाल सकते हैं? सबसे पहले हमें वृत्त का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। वृत्त का क्षेत्रफल माइनस ए पी बी का क्षेत्रफल, ए पी बी का क्षेत्रफल, यानी कि जो हमारा लघु वृत्तखंड है, लघु वृत्तखंड के क्षेत्रफल को घटा देंगे तो हमें दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? पाई आर स्क्वायर, यहाँ पे क्या हो जाएगा? बीस दशमलव चार तीन सात पाँच। अभी अभी हमने इसको स्टूडेंट निकाला है, जो हमारा लघु वृत्तखंड है, अभी इसका जो क्षेत्रफल हमने निकाला बीस दशमलव चार तीन सात पाँच। अब वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? पाई का वैल्यू में कितना रखना है? Three point one four. R square, R का वैल्यू कितना है? पंद्रह, तो पंद्रह का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा? दो सौ पच्चीस माइनस बीस दशमलव चार तीन सात पाँच। स्टूडेंट चलिए हम लोग मल्टीप्लाई कर लेते हैं। दो सौ पच्चीस को हमें मल्टीप्लाई करना है तीन दशमलव एक चार से, तो मल्टीप्लाई कर लीजिए आप लोग। चार पंचे बीस के शून्य हासिल दो, चार दूनी आठ, देखिए चार पंचे बीस के शून्य हासिल दो, चार दूनी आठ, दो दस के शून्य हासिल एक, चार दूनी आठ एक नौ, वन से मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पर फाइव हो जाएगा, यहाँ पर टू और यहाँ पर टू। फिर मल्टीप्लाई करिए, तीन पचे पंद्रह के पाँच हासिल एक, तीन दूनी छः हासिल एक सात, तीन दूनी छः। ऐड कर लीजिए, देखिए क्या हो जाएगा जीरो, यहाँ पर फाइव, नौ दो ग्यारह, पाँच सोलह, सोलह के छः हासिल एक, सात दो नौ हासिल एक, दस के शून्य हासिल एक, और यहाँ पे क्या हो जाएगा छः में एक जोड़ेंगे सात, दशमलव दो अंक बाद लगा दीजिए, सात सौ छः दशमलव फाइव जीरो, क्या आया seven zero six point five zero minus क्या करना है बीस दशमलव चार तीन सात पाँच। तो चलिए स्टूडेंट माइनस कर दीजिए आप लोग, घटा दीजिए, तो घटाइए देखिए क्या हो जाएगा। चलिए यहाँ पे रफ्तार कर लेते हैं, seven zero six point five zero, यहाँ पर दशमलव के बाद चार अंक है तो यहाँ पर दो जीरो आप और बढ़ा लीजिए, ठीक है। दशमलव लगाइए चार तीन सात पाँच, यहाँ पर राइट कर लीजिए बीस, माइनस कर दीजिए, देखिए जीरो में से पाँच घटाइए, नहीं घटेगा, यहाँ से एक उधार लाएंगे, यहाँ पे हो जाएगा दस, फिर उधार यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, यहाँ हो गया दस, दस में से पाँच गया पाँच, यहाँ पर बचा है नौ, और नौ में से हमने सात घटाया कितना हो गया दो, यहाँ पर बचा है नौ, और नौ में से हमने तीन घटाया आ गया सिक्स, यहाँ पर बचा क्या फोर, और फोर में से फोर गया क्या बचा जीरो। अब यहाँ पर देखिए हमारा सिक्स हो जाएगा, दस यहाँ पे देखिए, यहाँ से उधार लेकर के आएंगे, यहाँ पर हो जाएगा दस, दस में से दो घटाएंगे तो आठ हो जाएगा, और यहाँ पर क्या बचा सिक्स, छः सौ छियासी दशमलव, राइट कर दीजिए, छः सौ छियासी दशमलव zero six two five centimetre square. तो स्टूडेंट जो हमारा दीर्घवृत्तखंड है, दीर्घवृत्तखंड का क्षेत्रफल हमारे पास आ चुका है छः सौ छियासी दशमलव जीरो छः दो पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। तो स्टूडेंट हमें ये जो दीर्घवृत्तखंड आप लोग देख रहे हो, ये वाला जो दीर्घवृत्तखंड है, हमें इसका क्षेत्रफल निकालना था, तो इसका क्षेत्रफल हमारे पास ये आ चुका है। हमें इसका क्षेत्रफल निकालना था और इसका भी क्षेत्रफल हमने निकाल लिया है। तो स्टूडेंट इस तरीके से हमने इस Question नंबर सिक्स को सॉल्व किया, इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। तो चलिए स्टूडेंट आप लोग पढ़ते रहिए, अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.